नमस्कार, मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ इंडिया न्यूज़ के डिजिटल चैनल इन खबर के लिए। रामपुर से जब से एसपी के फायर ब्रांड नेता आजम खान के चुनाव लड़ने का ऐलान हुआ है, तब से सबकी नज़रें इस बात पर लगी है कि उनके मुकाबले कौन। स्वाभाविक है कि कांग्रेस अलग चुनाव लड़ रही है और एनडीए अलग, BJP उत्तर प्रदेश में तो BJP दो छोटे दलों से उनका गठबंधन है, अब वहाँ पे BJP का ही कैंडिडेट होगा। तो उनके मुकाबले को लेकर के जो तरह तरह की चर्चाएं हैं उसमें एक बात ये आ रही है कि कभी उनके साथ समाजवादी पार्टी में आ, साथ काम करने वाली जयप्रदा क्या BJP की तरफ से उम्मीदवार हो सकती हैं। यदि सियासी गलियारों की माने तो सोर्सेज के हवाले से जो खबरें आ रही हैं उसके मुताबिक कभी भी जयप्रदा बीजेपी में शामिल हो सकती हैं और उसका ऐलान कभी भी किया जा सकता है। इसके पीछे जो BJP की रणनीति है वो ये कि चूंकि दो बार 2004 और 2009 में जयप्रदा रामपुर से एमपी का चुनाव जीत चुकी हैं, इसलिए क्यों ना उन्हीं को उतार उतार करके आजम खान को घेरा जाए। ये बात किसी से छिपी नहीं है कि जिस समय जयप्रदा समाजवादी पार्टी में हुआ करती थी तब भी आ, अमर सिंह की नज़दीकियों की वजह से हमेशा वो आजम खान के निशाने पर रही और आजम खान उनको लेकर के तरह तरह के बयान भी देते रहे। कई बार वो जो है बिलो बेल्ट भी होता था, लेकिन वो अपनी आदतों से कभी बाज नहीं आए। अमर सिंह ने और जयप्रदा ने इसको लेकर विरोध भी जताया, लेकिन समाजवादी पार्टी में धीरे धीरे अमर सिंह कमज़ोर पड़ते चले गए तो स्वाभाविक है कि जयप्रदा भी धीरे धीरे किनारे होती चली गई और मुलायम सिंह कई बार चाह करके भी आजम खान से का कुछ नहीं कर पाए, क्योंकि आजम खान जो है मुलायम सिंह यादव के पुराने सहयोगी है। अब जबकि समाजवादी पार्टी की कमान अखिलेश यादव की कम हाथों में आ गई है और पूरी तरह से वही देख रहे हैं, इसके बावजूद आजम खान की उनसे नज़दीकियां हैं और आजम खान पहली बार लोकसभा का चुनाव लड़ रहे हैं। इसके पहले वो कई बार विधानसभा का चुनाव लड़े, कई बार उत्तर प्रदेश में मंत्री भी रहे, एक बार राज्यसभा में भेजे गए, लेकिन लोकसभा का उनका पहला चुनाव है। और BJP चाहती है कि वो तमाम तरह के घोटाले और आरोपों में फंसे आजम खान को वो इस बार कड़ा मुकाबला दिया जाए। इसके लिए जयप्रदा सबसे बेहतर उम्मीदवार उन्हें नज़र आ रही है। चूँकि अमर सिंह ने समाजवादी पार्टी से अलग होने के बाद BJP से नज़दीकियां बढ़ा ली है और अभी आजमगढ़ में जब उन्होंने अपनी एक प्रॉपर्टी जो है संघ को एक तरह से डोनेट किया, उसके बाद वो खासे चर्चे में आए। लखनऊ में एक कार्यक्रम में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अमर सिंह का नाम लिया तभी ये बात स्पष्ट हो गई थी कि अमर सिंह ने संघ और BJP की तरफ अपने कदम बढ़ा दिए हैं। अमर सिंह को लेकर के if and but हो सकता है, क्योंकि वो विवादित नेता हैं, कई तरह के उन पर भी आरोप लगते रहे हैं, लेकिन राजनीति में न तो कोई हमेशा के लिए सगा होता है और न ही कोई हमेशा के लिए विरोधी होता है। फिलहाल BJP को आ, अमर सिंह भी अच्छे लगते हैं और जयप्रदा भी, तो जयप्रदा से आजम खान को घेरने की तैयारी। यदि रामपुर के संसदीय सीट के इतिहास में बात करें तो ये वो सीट है जहां से कि अबुल कलाम आज़ाद इस सीट का प्रतिनिधित्व कर चुके हैं। 1952 में पहले उम्मीदवार वही थे और वही यहां से जीत करके संसद में पहुंचे थे। उसके बाद के दिनों में यहां पे जो है 89 तक कांग्रेस ही लगातार जीतती रही और 91 में जो है राजेंद्र कुमार शर्मा BJP से जीते थे, लेकिन 96 में फिर से कांग्रेस ने इस पर अपना कब्जा जमा लिया था और बेगम नूरबानो यहाँ से जीती थी। और आ, इट, उसके बाद फिर मुख्तार अब्बास नकवी जीते BJP के, फिर 99 में बेगम नूरबानो जीती थी और उसके बाद दो बार 2004 और 9 में जयप्रदा जीती समाजवादी पार्टी से और 2014 में डॉक्टर नेपाल सिंह जीते यहाँ से BJP के। लेकिन नेपाल सिंह के बारे में जो माना जा रहा है कि इस बार शायद वो आजम खान के मुकाबले कमज़ोर कैंडिडेट साबित होंगे, क्योंकि एसपी और बीएसपी ने यहाँ पर हाथ मिला लिया है। और यदि मतदाताओं की बात करें तो सोलह सवा सोलह लाख मतदाता वाले इस लोकसभा क्षेत्र में जो है मुस्लिम आबादी काफ़ी है, अनुसूचित जाति के भी काफ़ी लोग हैं, इसलिए BJP को लग रहा है कि इस बार कैंडिडेट बदला जाना चाहिए। पांच विधानसभा में से तीन पे जो है एसपी का कब्जा है और दो पे BJP का। तो एक तरह से ये दोनों पक्ष के लिए, यानी महा जो गठबंधन बना है एसपी बीएसपी का उसका, और BJP के लिए भी ये जो है प्रतिष्ठा की सीट बन गई है। अब देखने वाली बात यह है कि प्रियंका गांधी के उतरने के बाद कांग्रेस क्या नूरबानो पे दाव लगाती है या किसी नए चेहरे पे। तो जो भी इसमें और अपडेट होगा हम आपको बताते रहेंगे। आप देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल InKhabar। Thank you.